Hello everyone, welcome to IFAS। तो कैसे हो आप लोग सभी? एमएससी एंट्रेंस एग्ज़ाम का टाइम टेबल आज हम देखने वाले हैं। एमएससी एंट्रेंस एग्ज़ाम, जितनी भी एमएससी एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है, चाहे वो CUET PG हुई, IIT JAM हुई, GAT B हुई या फिर TIFR, तो उन सभी का टाइम टेबल कौन कब होती है, कौन सी एग्ज़ाम कब होती है, ये आज हम देखने वाले हैं इस सेशन में। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और आज हम जानेंगे कि IIT JAM के एग्ज़ाम, GAT B के एग्ज़ाम, CUET PG के एग्ज़ाम कब होती है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि TIFR की जो एग्ज़ाम है ये होती है दिसंबर के मंथ में, in the month of December. और अभी मैं बताऊँ आपको तो in the month of December में भी दिसंबर 2024 में इसकी एग्ज़ाम होने वाली है, दिसंबर 2024 में, राइट, TIFR की। फिर मैं बात करूँ IIT JAM के एग्ज़ाम की, तो IIT JAM का एग्ज़ाम ये होने वाला है 2 फरवरी को, सेकेंड ऑफ फेब, ठीक है, सेकेंड फेब इतना ही 2025 को। फिर मैं बात करता हूँ GAT B के एग्ज़ाम की, तो ये GAT B का जो एग्ज़ाम है ये होने वाला है in the month of April, in the month of April के मंथ में GAT B का एग्ज़ाम होने वाला है। फिर बचा कौन सा हमारा CUET PG का एग्ज़ाम। ये जो CUET PG का एग्ज़ाम है गाइस, ये होने वाला है in the month of March, इसमें in the month of March 2025। तो यहाँ पर हमारे पास ये चार एमएससी एंट्रेंस एग्ज़ाम है। मैं आपको एमएससी एंट्रेंस के एग्ज़ाम की बात कर रहा हूँ तो IIT JAM, GAT B, CUET PG और TIFR आते हैं। ध्यान रखो ये दिसंबर से सिलसिला इस एग्ज़ाम का होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो दिसंबर में TIFR होता है सबसे पहले, फिर जनवरी के मंथ में कोई एग्ज़ाम नहीं, फरवरी के मंथ में सेकंड फरवरी के हुए आपके IIT JAM के एग्ज़ाम, फिर फरवरी के बाद अगला मंथ आता है मार्च, जिसमें होती है आपकी CUET PG के एग्ज़ाम, उसके अगले मंथ में आता है अप्रैल में GAT B का एग्ज़ाम। तो मतलब दिसंबर, फरवरी, मार्च और अप्रैल, इन चार महीने में ये चार एग्ज़ाम्स होती हैं। अब बात यह थी कि IIT JAM के फॉर्म क्या रिलीज़ हो गए हैं, अभी IIT JAM के फॉर्म रिलीज़ हो चुके हैं गाइस, ठीक है। हाँ, in the month of February exam ज़रूर है, बट IIT JAM का जो फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म, वो बहुत पहले यानी कि in the month of September release हो जाते हैं और इस बार भी हो गए। अब बात आती है कि सर, ठीक है, दिसंबर में TIFR के एग्ज़ाम में इसके फॉर्म भी जल्दी, अभी तक आए नहीं है, जल्दी ही रिलीज़ होंगे TIFR के भी, ठीक है। IIT JAM का कब रिलीज़ होते हैं तो सितंबर के मंथ में। फिर आता है कि सर फरवरी के बाद मार्च में CUET PG का एग्ज़ाम आता है, तो इसके फॉर्म कब रिलीज़ होते हैं, तो इसका इसके फॉर्म रिलीज़ होते हैं दिसंबर के लास्ट वीक में, दिसंबर लास्ट वीक या फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में। एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म कब आते हैं ध्यान रखिएगा, जनवरी में या फिर दिसंबर लास्ट वीक में। फिर आता है GAT B, इसके एप्लीकेशन फॉर्म भी फरवरी समथिंग में आ जाते हैं, फरवरी मार्च इसके बीच में कहीं आ जाएंगे, फरवरी में ही आ जाते हैं वैसे, ठीक है। तो इस तरीके से ये चारों एमएससी एंट्रेंस एग्जाम होती है और ये चारों के चारों। अब बात ये आती है कि सर IIT JAM किसके लिए है, तो ये IIT JAM की जो एग्ज़ाम है गाइस, ये IIT JAM के एग्ज़ाम यदि आप MSc Biotechnology से करना चाहते हैं तो ये आपके लिए ये एग्ज़ाम बेस्ट होती है, क्योंकि ये आपको IITs में एडमिशन लगा दे। पर अदर इंस्टीट्यूट में यदि एमएससी करना चाहते हो other than IITs, IISc, other than IITs, IISc, यदि आप, ठीक है, MSc Biotechnology में करना चाहते हैं तो अदर इंस्टीट्यूट में, तो उसके लिए आपके लिए बेस्ट कौन सी है, GAT B एग्ज़ाम, राइट। और यदि यदि आप MSc in other than biotechnology subject जैसे कि zoology, botany, microbiology, biochemistry, life science, plant biotechnology, right, environmental science, तो किसी भी अदर देन MSc Biotechnology आप करना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट एग्जाम होगी आपके देने के लिए CUET PG की exam, other MSc courses in best institute. ये चारों एग्जाम बेस्ट इंस्टीट्यूट दिलवाती है ऑब्वियसली, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम तभी तो है, ठीक है, अदर एमएससी कोर्सेज के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ आपको यहाँ पर ये भी बता देता हूँ क्या कि आप सभी का होगा कि सर इन सब में से सबसे बेस्ट एग्ज़ाम कौन सी है। सबके अपने अपने मायने हैं, ध्यान रखो, सबकी अपनी अपनी एक अलग ही पहचान है, या वरना ये सब चारों एग्ज़ाम एक ही चीज़ आपको मैचअप करवाती तो फिर ये चार नहीं होते, फिर ये एक ही एग्ज़ाम होती, ठीक है। Tata Institute of Fundamental Research TIFR से आप एडमिशन ले सकते हो, ये एमएससी में भी एडमिशन ले सकते हो और एमएससी पीएचडी इंटीग्रेटेड कोर्स में भी एडमिशन ले सकते हो आप। पर ये Tata Institute of Fundamental Research TIFR institute में एडमिशन के लिए होती है, TIFR के एग्ज़ाम। IIT के एग्ज़ाम IITs में, आईआईएससी, ठीक है, आईआईएससी, IIT JAM का एग्ज़ाम आईआईएससी और IITs के लिए होता है, या फिर आप आईसर्स भी ले सकते हैं। फिर GAT B का exam D U, B H U, J N U में MSc Biotechnology में करने के लिए होता है, but D U, B H U, J N U जैसे टॉप नॉच इंस्टीट्यूट में यदि आप अदर देन MSc Biotechnology करना चाहते हैं, अदर एमएससी करना चाहते हैं जैसे कि MSc in zoology, botany, microbiology, biochemistry top notch institute में, तो आपको CUET PG की एग्जाम देनी होगी। सबसे ठीक है, इन चारों एग्जाम में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स इसमें भी आता है, P C M plus B, P C M B मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, इसमें भी आपके IIT JAM के भी एग्जाम में P C M B physics, chemistry, maths, biology आता है, और यहाँ पर भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी आता है। बल्कि CUET PG एकमात्र एग्ज़ाम है नो, ठीक है, इस एग्ज़ाम की क्या बात खासियत है, क्या है, नो पीसीएम, Only biology, only respective biology जिसमें भी आप एग्जाम दे रहे हो, ठीक है। बायोलॉजी जूलॉजी का दे रहे हो तो सिर्फ जूलॉजी पूछेंगे, Botany का दे रहे हो तो सिर्फ Botany पूछेंगे। समझ में आ रहा है? तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स भी नहीं होती इस एग्जाम में। इससे बेस्ट थिंग यही है, सबसे बेस्ट एग्जाम CUET PG भी है, ठीक है। अदर इंस्टीट्यूट लेना है तो GAT B कब इंपॉर्टेंट है, तब आपको एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है, MSc Biotechnology में करनी है तो GAT B अच्छी एग्जाम है, ठीक है। हाँ, एमएससी आईटी में बायोटेक्नोलॉजी में करनी है, आईटी से MSc Biotechnology में करनी है तो आप IIT JAM का एग्ज़ाम दीजिए। याद रखिए सबसे कम number of seats IIT JAM के एग्ज़ाम में होती है, बहुत कम सीट्स होती हैं, ध्यान रख लो, बहुत कम का मतलब बहुत कम सीट्स होती हैं, ठीक है। GAT B के अंदर thirteen hundred and seven something seats होती हैं। CUET PG के अंदर सबसे ज़्यादा सीट्स होती हैं। यहाँ पर सीट का काउंट ही नहीं देते क्योंकि यहाँ पर 197 प्लस यूनिवर्सिटी का काउंट देते हैं सीधा। अब 197 प्लस यूनिवर्सिटी इस एग्जाम के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हो, तो उस समझ जाओ कि इसमें कितनी सीट्स होंगी। एक इंस्टीट्यूट में एक अकेले एक कोर्स के लिए, एमएससी के जैसे चार पांच कोर्स होते हैं तो अकेले एक कोर्स के लिए 60 सीट्स होती है, थर्टी टू सिक्सटी सीट्स होती है। ऐसे एक यूनिवर्सिटी के अंदर कई सारे अलग अलग इंस्टीट्यूट आते हैं, कई सारे इंस्टीट्यूट आते हैं और उन कई सारे इंस्टीट्यूट में कई सारे कोर्सेज हैं। तो एक एक यूनिवर्सिटी के अंदर में कई सारे कॉलेज आते हैं, उनके अंदर कितनी सीट्स होंगी आप समझ जाओ, बहुत अच्छी खासी सीट्स होती हैं। TIFR में लिमिटेड सीट्स होती हैं जो TIFR में एडमिशन के लिए होता है, ये सब अपनी बात का पक्का है, ठीक है। तो चलिए ये सब अब आपको IIT JAM, GAT B, TIFR और CUET PG exam यदि निकालनी है तो IFAS आपके लिए है। और ठीक है, मैं आपको CUET PG का बता दूं, मार्च 2025 में एग्जाम होती है, दिसंबर लास्ट वीक में इसके फॉर्म रिलीज़ हो जाएंगे, ठीक है। ध्यान रखना जनवरी तक फॉर्म भर के कंप्लीट हो जाना चाहिए। फरवरी लास्ट वीक या third week, third last week, या फिर आप बोल दीजिए फरवरी जिसमें एडमिट कार्ड आ जाता है, और मार्च के मंथ में 15 मार्च लेके समथिंग या फिर टेन टू ट्वेल्व मार्च लेके तो 25 या 27 मार्च तक एग्ज़ाम चलती है, ठीक है, CUET PG की। और यदि आपको CUET PG एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो IFAS आपके लिए गारंटीड सिलेक्शन कोर्स दे रहा है, D U, B H U, J N U जाने की गारंटीड, ठीक है। फाइव ट्रिपल नाइन में ये सिक्स मंथ रिकॉर्डेड कोर्स है, ध्यान रखिएगा, बेस्ट है, टोटली न्यू है, टेस्ट सीरीज इंक्लूड करके दे रहे हैं हम, ये नहीं कि टेस्ट सीरीज अलग से है टू थाउजेंड रुपीज़ और अलग से, नहीं, इसी के अंदर टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है। ऐसा कई सारे फीचर्स के साथ लोडेड होंगे। आप हमारी website W W W dot I F S online dot com ज़रूर विजिट कीजिए, ठीक है। फाइव ट्रिपल नाइन में कोई भी रिकॉर्डेड कोर्स आप ले सकते हैं, मल्टीपल एग्जाम्स का रिकॉर्डेड कोर्स आप ले सकते हैं, क्योंकि आप मल्टीपल एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, इसलिए इतना कम प्राइस रखा गया है, ठीक है एवरीवन। चलिए, और बाकी सारे एग्ज़ाम के सिलेबस, पेपर पैटर्न, इन सारे एग्ज़ाम का डिटेल में जानना चाहते हो, पेपर एनालिसिस, तो वो सबको आपको हमारे वेबसाइट पर मिलेगा। सिंपल से विजिट करो, IFAS ऑनलाइन लिखो गूगल पर, जो पहला लिंक आता है उस पर क्लिक कीजिए, लॉगिन कर लीजिएगा, exam name CUET PG select करना, फिर सिलेबस, एग्जाम पैटर्न जो भी देखना चाहते हो आप देख सकते हो।
ठीक है। और we are result oriented institute. सबसे बड़ी बात यही है कि रिजल्ट लाना ज़रूरी है। यदि आप, ठीक है, कोचिंग इंस्टीट्यूट है तो आपका रिजल्ट बोलता है, ठीक है। तो we are result oriented institute. आपको रिजल्ट इतने ही नहीं, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिनको आपको हमारी वेबसाइट पर रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि सभी का लाना यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, ठीक है। You can also download our app IFAS app, it is also available for iOS device और एंड्रॉयड डिवाइस के लिए। तो यही, ठीक है। यदि आपने आपको पसंद आया वीडियो तो डेफिनेटली लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and happy life.